हेलो साथियों, नमस्कार। क्या आपको पता है कि इंडिया के पहले वोटर या फिर पहले मतदाता कौन थे? यानी कि जब 1951 में पहली बार आम चुनाव हुए थे लोकसभा के, तो उस समय पहला वोट किसने दिया था? तो Himachal Pradesh के रहने वाले Shyam Saran Negi साहब ने पहला वोट दिया था, इसीलिए इन्हें भारत का पहला मतदाता कहा जाता है। इनकी उम्र 106 साल थी और इनका निधन हो गया है। हाल में ही इनका निधन हो गया है। पहले वोटर रहे हैं Shyam Saran Negi साहब। आइए कुछ और रोचक तथ्य जानने की कोशिश करते हैं हम इनके बारे में। सो 2014 में चुनाव आयोग के द्वारा इन्हें चुनाव आयोग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि Shyam Saran Negi साहब को चुनाव आयोग ने 2014 में आम चुनाव के दौरान इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। और 12 जून 2010 की बात करें तो मुख्य चुनाव आयुक्त ने उन्हें कल्पा आकार पहले मतदाता होने पर बधाई दी थी। सो, कल्पा, कल्पा के ये बेसिकली यहाँ पे रहने वाले हैं, वहाँ आकर के इनको बधाई दी थी। खबर ये है। आगे की बात हम समझें कुछ देखें तो ये हमारे लिए बहुत शोक की बात है कि उनका निधन हो गया है, लेकिन इनके इम्पोर्टेंस को इस तरीके से समझा जा सकता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद जाकर के यहाँ पे उनको श्रद्धांजलि दी है, है ना। Shyam Saran Negi साहब को chief election commissioner Rajiv Kumar साहब ने जाकर के यहाँ पे श्रद्धांजलि दी है। साथ साथ में आपको इनकी बात माने, यानी कि Shyam Saran Negi साहब की बात माने तो ये मतदान को अपना धर्म मानते थे कि मतदान जरूर करना चाहिए। लोकदात लोक लोकतंत्र के ये अग्रदाता कहे जाते थे। लोकतंत्र को मजबूत होने की बात करते थे और चुनाव को एक धर्म मानना चाहिए, ऐसे इनके विचार थे। साथ साथ में आपको मैं बताऊं कि ये जो है हमारे देश के पहले मत।